आज हम बनाने वाले हैं एक्सप्रेस डबल अंडा मसाला बिरयानी या फ्राइड Egg Masala बिरयानी। Recipe अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। पहले मैंने यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे एक पैन लिया हुआ है। पैन जैसे ही गर्म होगा मैं इसमें तेल डाल रही हूँ। तेल मैंने लगभग तीन से चार बड़े टीस्पून लिया हुआ है यहाँ पे। तेल हम इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे क्योंकि हम बिरयानी बना रहे हैं। तो चलिए जब तक तेल गर्म हो रहा है हम अंडे तैयार कर लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे आठ से दस अंडों को पहले से ही उबाल के इसके छिलके निकाल लिए हैं। मैं यहाँ पे चार से पाँच लोगों के लिए बिरयानी तैयार कर रही हूँ। तो चलिए अब हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो देखिए तेल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मैं उबले हुए अंडे एक एक करके इसमें ऐड कर रही हूँ। फ्लेम को मैंने यहाँ पे मीडियम टू लो रखा हुआ है क्योंकि हमें इसको जस्ट थोड़ा सा फ्राई करना है, ये पहले से ही उबले हुए हैं। देखिए मैं इसको हल्के हाथों से थोड़ा सा फ्राई कर रही हूँ। एक से दो मिनट तक इसको मैं अच्छे से फ्राई करने के बाद अब मैं इसमें मसाले ऐड कर ली हूँ। देखिए मसालों में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा मिर्ची पाउडर और बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला लिया हुआ है। ये लगभग एक चौथाई टीस्पून है सारे मसाले। इन सबको अभी हम इसमें ऐड करके इसको धीमी आंच पे अच्छे से फ्राई करेंगे। हमें बस अंडों को थोड़ा सा मसालों के साथ कोट करना है। तो देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल के साइड में रख देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अभी इसमें जो बचा हुआ तेल है अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज मैंने यहाँ पे तीन से चार बड़े साइज़ की प्याज ली हुई है। इसको मैंने बारीक स्लाइस कर लिया है। चलिए अब हम इसको तेल के साथ मिला लेंगे और अच्छे से गोल्डन कलर होने तक इसको भी हम फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पे मीडियम टू हाई कर दिया है क्योंकि हमें प्याज को फ्राई करना है। तो देखिए दो से तीन मिनट तक मैं इसको अच्छे से भून लूँगी। देखिए दो से तीन मिनट तक इसको भूनने के बाद मैं इसमें हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। हरी मिर्च मैंने यहाँ पे छः से आठ ली हुई है। अगर आप तीखा कम खाना पसंद करते हैं तो आप इसको चार से पाँच कर सकते हैं। इसको मैंने बीच से चीरा लगाया हुआ है। इसको भी प्याज के साथ अब हम अच्छे से भून लेंगे। देखिए लगभग दो मिनट तक मैं इसको अच्छे से प्याज के साथ फ्राई कर रही हूँ। दो से तीन मिनट के बाद अब हम इसमें गरम मसाले ऐड करेंगे। गरम मसाले में मैंने यहाँ पे तेज़पत्ता लिया हुआ है दो, तीन से चार लौंग लिए हुए हैं, दो से तीन इलायची ली हुई है हरी, एक स्टार अनाइज लिया हुआ है और एक दालचीनी का टुकड़ा लिया हुआ है। अब इन सब मसालों को हम प्याज के साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अगर आपके पास गरम मसाले अवेलेबल नहीं हैं तो आप गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। आप गरम मसाला पाउडर आधे चम्मच जितना लीजिए, लेकिन खड़े मसाले डालने से बिरयानी बहुत अच्छी बनके तैयार होती है। अब हम इनको प्याज के साथ अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक इसका फ्लेवर नहीं रिलीज़ हो जाता। तो देखिए लगभग पाँच मिनट के बाद प्याज अच्छे से भुन चुकी है, ब्राउन हो चुकी है प्याज अभी। तो अभी हम फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम कर देंगे। इसके बाद मैं इसमें टमाटर ऐड कर रही हूँ। टमाटर मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिए हुए हैं, इसको स्लाइसेस में काट लिए हैं। टमाटर को ऐड करते ही हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि प्याज का जो कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाए, वरना प्याज जल सकती है। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, क्योंकि हम यहाँ पे डबल मसाला बिरयानी बना रहे हैं तो इसकी एक्स्ट्रा ग्रेवी के लिए मैं यहाँ पे टमाटर ऐड कर रही हूँ। दो टमाटर को मैंने मिक्सर ग्राइंडर में डाल लिया है, इसका प्यूरी बना के तैयार कर लिया है। इसको भी अब हम मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। ऐसे अगर आप टमाटर को पीस कर और काट कर डालेंगे तो ग्रेवी बहुत ज़्यादा और अच्छी बन के तैयार होती है। तो चलिए अब हम इसको अच्छे से मिक्स करके टमाटर को हम अच्छे से गला लेंगे मसालों के साथ। देखिए मैं इसमें अभी अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। लगभग एक बड़ा चम्मच जितना मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया हुआ है। इसको भी हम अच्छे से टमाटरों के साथ मिक्स करके जब तक इसकी कच्ची महक नहीं निकल जाती इसको फ्राई कर लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट मैं टमाटर के ऊपर इसीलिए डाल रही हूँ ताकि मसाले ना जले। तो देखिए अभी इसकी कच्ची महक निकलने तक मैं इसको अच्छे से भून लूँगी। इसके बाद टमाटर जल्दी गल जाए इसके लिए मैं नमक अभी ऐड कर रही हूँ। नमक मैंने यहाँ पे एक चम्मच जितना लिया हुआ है। इसको भी अच्छे से टमाटर के साथ मिक्स करके टमाटर को अच्छे से गला लेंगे अभी हम। तो टमाटर जितने अच्छे से गल के रेडी होंगे उतनी अच्छी ग्रेवी बन के तैयार होगी। तो देखिए अदरक लहसुन की कच्ची महक निकल चुकी है। अब मैं इसमें मसाले ऐड कर रही हूँ। मसालों में मैंने यहाँ पे मिर्ची पाउडर लिया हुआ है दो बड़े चम्मच, धनिया पाउडर दो बड़े चम्मच, कसूरी मेथी दो बड़े चम्मच और आधा चम्मच जितना हल्दी लिया हुआ है। चलिए अब हम इनको मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो जब तक मसाले तेल अच्छे से नहीं छोड़ देते मैं इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड किया है। मसालों को हम टमाटर के साथ ही अच्छे से भूनेंगे। आप चाहिए तो इस रेसिपी को कुकर में भी बना सकते हैं।
तो देखिए लगभग दो मिनट के बाद मैं अभी इसमें दही ऐड कर रही हूँ। दही मैंने यहाँ पे सौ एम एल जितना लिया है, ये लगभग तीन से चार बड़े टीस्पून है। इसके बाद मैं इसमें नींबू का रस ऐड कर रही हूँ। नींबू का रस मैंने एक बड़े नींबू का रस लिया हुआ है। इसको भी अब हम ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए दही का जो खट्टा टेस्ट रहता है उसको ख़त्म करने के लिए मैंने दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से पका लिया था। जैसे कि आप देख सकते हैं मसालों ने अच्छे से तेल छोड़ दिया है और ये ग्रेवी भी अच्छे से बनके तैयार हो गई है। अब मैं इसमें धनिया पत्ता और पुदीना ऐड कर रही हूँ। थोड़ा थोड़ा करके हम इसको ऐड करेंगे। आप चाहिए तो इसको बाद में चावलों के ऊपर भी डाल सकते हैं, लेकिन ग्रेवी में आप अगर मिक्स करेंगे तो इसका भी फ्लेवर ग्रेवी में अच्छे से आ जाएगा। तो देखिए इसको भी मैंने अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लिया है। लगभग दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं ग्रेवी अच्छे से बनके तैयार हो चुकी है। अब मैं इसमें फ्राई किए हुए अंडे डाल रही हूँ। अब हम इसको हल्के हाथों से जस्ट मसालों के साथ थोड़ा सा मिक्स करेंगे। इसको ज़्यादा मिक्स नहीं करना है क्योंकि हमने इसको पहले से ही फ्राई किया हुआ है और ऊपर से ये उबले हुए हैं तो अंडे फट सकते हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। देखिए एक से दो मिनट के बाद मसालों के साथ मैंने इसको अच्छे से कोट कर लिया है। अभी मैं इनको निकाल रही हूँ। अंडों के साथ साथ मैं इसमें थोड़ा सा मसाला भी निकाल के अलग कर लूँगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था हम डबल Egg Masala बना रहे हैं, तो इसको बाद में हम सर्व करने के टाइम पे इसको यूज़ करेंगे। तो चलिए अब बची हुई ग्रेवी में मैं यहाँ पे चावल मिला रही हूँ। चावल मैंने आधा किलो जितना लिया हुआ है। जैसे कि मैंने आपको बताया था ये चार से पाँच लोगों के लिए बन रहा है। तो मैंने यहाँ पे चावल को भिगोया नहीं है, बस धो के इसमें डाला हुआ है। अगर आप चावलों को भिगो रहे हैं तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। डायरेक्टली आप पानी डाल के उसके बाद चावल मिला सकते हैं। तो देखिए थोड़ा सा मैंने चावल को मसाले के साथ अच्छे से पका लिया है। अब मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। पानी मैंने यहाँ पे एक लीटर जितना लिया हुआ है। आप भी पानी थोड़ा सा कम डालिए क्योंकि ग्रेवी ज़्यादा है। तो देखिए पानी डालने के बाद अब मैं इसमें नमक डाल रही हूँ, क्योंकि नमक हमने पहले भी मसाले के लिए डाला हुआ है। तो अब हम थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे जो कि चावलों के लिए काफ़ी है। तो चलिए अब नमक डालने के बाद एक बारी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे अभी अच्छे से हम गला लेंगे ताकि चावल अच्छे से गल जाए। दो से तीन मिनट तक हम इसको हाई फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे।
तो जैसे कि आप देख सकते हैं, दो से तीन मिनट के बाद चावल अच्छे से गल चुके हैं और पानी भी इसका अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको हल्के हाथों से एक बारी अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि चावल अच्छे से गल जाए सब तरफ से। अब मैं फ्लेम को मीडियम टू लो कर रही हूँ और ढक्कन लगा के इसको दम पे रख रही हूँ दो से तीन मिनट तक। लगभग दो से तीन मिनट के बाद देखिए चावल अच्छे से बन चुके हैं और खिले खिले बन के तैयार हुए हैं। अगर आपके चावल कच्चे रह जाए तो आप इसमें दो से तीन टेबलस्पून पानी मिला सकते हैं। तो देखिए मैं आपको चम्मच में उठा के दिखा रही हूँ चावल कितने अच्छे से बन के तैयार हुए हैं। अब हम इसमें ग्रेवी और अंडों को मिला लेंगे जो कि हमने पहले से ही अलग करके रखा हुआ था। आप चाहिए तो इसको अंडे मसाले के तौर पे अलग से भी सर्व कर सकते हैं। तो देखिए बिरयानी तैयार है। आप इसको सर्व करने से पहले मसाले में मिक्स करके आप इसको सर्व कर सकते हैं। देखिए तैयार हुई डबल अंडा मसाला बिरयानी या एक्सप्रेस बिरयानी को मैं यहाँ पे रायता और चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए दक्षिण स्टोरी चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। रेसिपी देखने के लिए आप सब लोगों का धन्यवाद।